JAI HIND बच्चों, कैसे हैं आप? तो Anish sir आपके धमाकेदार वीडियो के साथ लेके आए हैं कि स्पॉटिंग द एरर को पांच सेकंड में कैसे Solveकरें। जी हाँ, ये बहुत ही कारगर मेथड है। आपको ये पांच स्टेप फॉलो करने हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। ये पांच स्टेप अगर आपने फॉलो कर लिया उसी ऑर्डर पे, ठीक है, तो आप स्पॉटिंग द एरर में तो आप मास्टर बन ही जाएंगे और किसी भी तरह के क्वेश्चन को आप पांच सेकंड में कर सकते हैं। जी हां, गारंटी देता हूं, किसी भी तरह के क्वेश्चन को आप पांच सेकंड में कर सकते हैं। बस ये पांच जो स्टेप है वो आपको फॉलो करने हैं, ध्यान दीजिएगा। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और नोटिफिकेशन का जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए। हाँ, वीडियो कैसे लगी कमेंट में जरूर लिखना, क्योंकि आपकी जो भी कमेंट्स है ये हमें मोटिवेट करते हैं और इंप्रूव करने में। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ये कौन-कौन से पांच स्टेप है जो आपको लेने हैं कि आपके स्पॉटिंग द एरर के क्वेश्चंस करेक्ट हो जाए। मैं इसमें लास्ट तक क्वेश्चन भी करके दिखाऊंगा और पांच टॉपिक्स भी बताऊंगा जो कि आपके लिए बहुत जरूरी है, सब्जेक्ट वर्ब एग्री, जो कि बहुत जरूरी है स्पॉटिंग द एरर के क्वेश्चंस को करेक्ट करने के लिए। तो जी हां, करते हैं शुरुआत। सबसे पहले हम बात करते हैं स्टेप नंबर वन। जब भी स्पॉटिंग द एरर के जो क्वेश्चन करते हो तो क्वेश्चन पढ़ने से पहले, सबसे पहले पढ़ने के बाद में आपको यह देखना है कि क्या, क्या सेंटेंस में जो सब्जेक्ट वर्ब है क्या वो सब्जेक्ट के अनुसार है, मतलब सब्जेक्ट सिंगुलर है तो क्या वर्ब सिंगुलर है। सबसे पहले आपको यह देखना है। अगर नहीं है तो आपका एरर वहीं पे वर्ब में होगा। ठीक है, अगर सब्जेक्ट और वर्ब एक दूसरे के अनुसार सही है, मतलब सिंगुलर और प्लूरल एक जैसे हैं, तो हम आगे बढ़ेंगे और चेक करेंगे। फिर अगले स्टेप पे आ जाएंगे। अगला स्टेप होगा मेरा कि सबसे पहले अब हमें देखना है कि क्या सेंटेंस में जो टाइम का जो फ्लो है, मतलब सेंटेंस अगर पास्ट टेंस में लिखा गया है तो क्या सब कुछ पास्ट में है या नहीं है। यह आपका स्टेप टू है। ठीक है, स्टेप टू अगर नहीं है तो उस वर्ब में एरर होगा। ठीक है, उस वर्ब में एरर होगा। सेंटेंस पास्ट में है, कहीं पे प्रेजेंट है तो भाई प्रेजेंट को पास्ट में कीजिए, यह आपका स्टेप टू होगा। ठीक है, अगर ऐसा भी कुछ आपका एरर नहीं दिखाई दे रहा, मतलब सब्जेक्ट सिंगुलर वर्ब सिंगुलर है, टेंसेस भी सही है, फिर हम आगे बढ़ते हैं स्टेप थ्री में। क्या सेंटेंस में जो प्रोनाउन है, प्रोनाउन है क्या वो सब्जेक्ट के अनुसार है, ये चेक कीजिएगा, क्योंकि सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में एरर डिटेक्ट नहीं हो सकता हो तो वर्ब को चेक करता है। आपका दूसरा स्टेप जो टेंसेस का है वो भी वर्ब को चेक करता है। प्रोनाउन जो है वो आपके सब्जेक्ट के अनुसार होना चाहिए, ये देखिएगा आप स्टेप थ्री में आपको जरूर कहीं ना कहीं यहां पे एरर तो मिल ही जाएगा। मतलब आपके जो क्वेश्चन है ना बेटा, ध्यान दीजिएगा, आपके सेवेंटी परसेंट आपके इसी स्टेप में आपको एरर मिल जाएगा। सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन आप तीन स्टेप में ही कर पाएंगे। अगर यहां पे भी नहीं बढ़ता है तो आप स्टेप फोर में आइए और यहां पे देखिएगा कि जो भी अननेसेसरी वर्ड है वो शब्द जिनकी जरूरत नहीं है, क्या ऐसे कुछ वर्ड हैं? अगर है तो उनको हटाइए, क्योंकि इसको सुपरफ्लुअस बोलते हैं। ये कभी ग्रामर के रूल से डिटेक्ट नहीं होता, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, इस चीज को सुपरफ्लुअस।
तो अननेसेसरी वर्ड एलिमिनेट कीजिए। अगर लगता है यार कोई अननेसेसरी वर्ड भी नहीं है इसमें, तो अब हमें देखना है कि क्या सेंटेंस में जो मॉडिफायर हैं, वो शब्द जो मॉडिफाई करते हैं, क्या वो उस शब्द के साथ है जिसको मॉडिफाई करना है। तो ये होगा आपका पांचवा स्टेप। प्यारे बच्चों, ये पांच स्टेप लोगे तो हकीकत में मैं बताता हूं, यकीन मानिएगा, दुनिया का कोई भी स्पॉटिंग द एरर का क्वेश्चन आप पांच सेकंड में कर सकते हैं, गारंटीड। आगे बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चन करके देख लेते हैं क्या ये सही होता है। सबसे पहले देख लीजिएगा, I have been informed that your father has died last week. सबसे पहला ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन, तो मैं इस क्वेश्चन को देख रहा हूं, I have been informed, subject है, वर्ब है, ठीक है, सब्जेक्ट है, वर्ब है, ठीक है। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में स्टेप वन में मेरा ये सेंटेंस जो है ये पास हो गया। स्टेप टू जो था, स्टेप टू जो था, क्या वो टाइम के अनुसार फ्लो है? हाँ जी, I have been informed that, ठीक है, your father has died last week. बेटा लास्ट वीक ध्यान दीजिए, ये पास्ट का टाइम है और पास्ट का टाइम होने की वजह से सेंटेंस पास्ट में ही लिखा जाना चाहिए। किस में लिखा जाना? पास्ट में ही लिखा जाना चाहिए। तो your father died last week, मतलब यहां पे स्टेप टू में एरर मिल गया मुझे। एक और क्वेश्चन हम देखते हैं, I was surprised to see that you have already given the answer. Again subject verb agreement, सबसे पहला स्टेप वन में देखता हूं क्या सब्जेक्ट के अनुसार वर्ब है, आई वॉज, ठीक है, यू हैव, मतलब सब्जेक्ट के अनुसार तो वर्ब है। चलिए जी, स्टेप वन जो है यहां पे मेरा सेंटेंस पास हो गया। स्टेप टू क्या था हमारा, टाइम के अकॉर्डिंग फ्लो है क्या इसमें? तो चलिए देखते हैं। आई वाज सरप्राइज्ड, बहुत बढ़िया, पैसिव वॉइस में कोई दिक्कत नहीं है, to see that your father have died. अब देखिएगा सेंटेंस मेरा पास्ट में है, पास्ट के बाद में यहां पे प्रेजेंट में आ गया। भाई पास्ट के बाद में प्रेजेंट में आ नहीं सकता, सेंटेंस पास्ट में है तो सब कुछ पास्ट में ही जाएगा। तो you, you have already given the answer, you already gave the answer होना चाहिए। एरर जो है मेरा सी पार्ट में है, तो स्टेप टू में मुझे एरर मिल गया। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, the teacher emphasize on the need of the discipline. मैंने देख लिया द टीचर एम्फेसाइज्ड, ठीक है, तो सब्जेक्ट वर्ब के अकॉर्डिंग स्टेप वन में मेरा सेंटेंस पास हो गया। अगर मैं स्टेप टू जो देखूं, स्टेप टू जो देखूं, जो टेंसेस का था, टेंसेस का था, तो क्या सिंपल पास्ट और एक छोटा सा ही सेंटेंस है, तो भाई इसमें तो पास्ट में सब कुछ लिखा गया, पास्ट में भी चला गया। स्टेप थ्री में मैंने क्या किया था, स्टेप नंबर थ्री में मैंने क्या किया था, प्रोनाउन किया था। तो क्या बेटा यहां पे प्रोनाउन है, the teacher emphasize on the need of discipline, pronoun भी नहीं है, स्टेप थ्री में भी मेरा पास हो गया। चलिए आ जाइए स्टेप फोर में मैंने बोला था, स्टेप फोर में मैंने बोला था unnecessary repetition of the word, unnecessary repetition of the word, ध्यान दीजिए, जिसका मैंने नाम दिया था सुपर फ्लॉस। तो क्या इस सेंटेंस में कोई ऐसा वर्ड है जो कि अननेसेसरी लिखा गया जिसकी जरूरत नहीं है? The teacher emphasize on the need of discipline, तो मैंने देखा कि यहां पे ऑन जो है ये लिखा गया है, ऑन जो लिखा गया है, एम्फेसाइज के बाद में कभी ऑन नहीं आता, ठीक है, एम्फेसाइज का मतलब ही उसके अंदर में ही ऑन वर्ड इंक्लूड होता है।
ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैंने देखा सुपर फ्लॉस का एरर था, बी पार्ट में मेरा जो टॉपिक था, जो एरर था वो मुझे मिल गया। उसके बाद में फिर अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। सबसे पहले Rohan's mother asked him to come home directly after the class. चलिए अब यहाँ पे भी देखते हैं भाई, स्टेप वन, सबसे पहला सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। तो रोहन्स मदर आस्क्ड हिम, भाई बिल्कुल सही है, to come home directly after the class बिल्कुल सही है। स्टेप टू जो था वो मेरा टेंसेस का था, क्या सेंटेंस पास्ट टेंस में है, छोटा सा सेंटेंस है तो भाई टेंसेस में भी मेरा सही है। हम्म, दिक्कत टेंसेस का वो आती है जब एक से ज्यादा जब सेंटेंसेस होते हैं वहाँ पे थोड़ी सी आपको देखना होता है, लेकिन छोटा सेंटेंस है, पास्ट में लिखा हुआ है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, टेंसेस की कोई गलती यहाँ पे हमारी नहीं होगी। आ जाइए अब हम स्टेप थ्री में देखते हैं, क्या प्रोनाउन, प्रोनाउन जो है Rohan's mother asked him to come home directly after the class, तो बेटा प्रोनाउन भी मेरा सही है। आ जाइए स्टेप फोर में मैं देखता हूँ, स्टेप फोर में सुपर फ्लॉस, क्या कोई unnecessary repetition of the word है क्या? Rohan's mother asked him to come home directly after the class, नहीं बेटा सुपर फ्लॉस में भी नहीं है। आ जाइए step number five, step number five में मैं देखता हूँ जो मॉडिफायर का था कि क्या जो वर्ड मॉडिफाई कर रहा है क्या वो अपने जगह पे प्लेस है या नहीं है। तो Rohan's mother asked him to come home directly, अच्छा कम होम डायरेक्टली जो है होम को एम्फेसाइज कर रहा है, होम को एम्फेसाइज कर रहा है, और ये एडवर्ब ऑफ मैनर है, सॉरी कम को एम्फेसाइज कर रहा है और एडवर्ब ऑफ मैनर है। और मुझे इतना पता है कि भाई जो डायरेक्ट जो वर्ड है ये चाहे एडजेक्टिव हो चाहे एडवर्ब हो, ये रहता एक जगह है, तो यहाँ पे डायरेक्टली नहीं होगा, यहाँ पे होगा डायरेक्ट। तो यहाँ पे एरर मिला मुझे स्टेप फाइव में। तो ध्यान दीजिएगा ये जो स्टेप है वन टू थ्री फोर फाइव, अगर इस स्टेप को इसी तरह से फॉलो करेंगे स्पॉटिंग द एरर के क्वेश्चन आपके पाँच सेकंड में हो जाएँगे। अभी मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो टाइम लग रहा है, जब आप करोगे ना तो पाँच सेकंड में गारंटीड हो जाएगा। चलिए ही डिडंट से सिंपल पास्ट में दैट यू विल, अब देखिएगा सब्जेक्ट वर्ब स्टेप नंबर टू में मिल गया मुझे। सेंटेंस पास्ट में स्टार्ट हो रहा है तो भाई ये फ्यूचर पे कहाँ, इसको भी पास्ट में डालो ना, वुड, टेंसेस का एरर है भाई इसमें। The various consequences of the decision taken by the finance ministry was not foreseen by the bureaucrats. देखते हैं भाई step number one subject verb agreement, subject verb agreement. चलिए मैं देखता हूँ यहाँ पे मेरा सब्जेक्ट क्या है, the various consequences, the various consequences subject आ गया। देखिए सब्जेक्ट के तुरंत बाद वर्ब होना चाहिए, लेकिन मैंने देखा यहाँ पे आ गया प्रेपोजिशन ऑफ। भाई ये खेल है, सब्जेक्ट के बाद जहाँ पे भी कोई प्रेपोजिशन आ जाए ना तो समझ लो वहाँ पे खेल एट्रीब्यूट का हो जाता है, और 99% केसेस में वो स्टेप वन में ही गलती मिलता है, मतलब सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का रूल होता है। तो the various consequences of decision taken by the finance ministry, अब आ जाइए ये जो पार्ट है ये है मेरा एट्रीब्यूट, सब्जेक्ट है मेरा द वेरियस कंसिक्वेंसेस, सिंगुलर या प्लूरल, प्लूरल है, कंसिक्वेंसेस लिखा प्लूरल है, तो भाई वॉज नहीं, ये हो जाएगा मेरा वर। ये रहे ट्रिक्स जो आपको करा रहा हूँ मैं।
Alex is as hard, hard uh, working, if not more hard working than any other student in his class. चलिए सब्जेक्ट वर्ब में एलेक्स इज सिंगुलर है। uh, फिर उसके बाद में आते हैं सब टेंसेस में, तो टेंसेस भाई सिंपल प्रेजेंट में ही है, uh, कोई नहीं, सेंटेंस जो है वो कंटिन्यूअस टेंस में ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। थर्ड जो आता है मेरा, उसमें हम देखते हैं कि भाई क्या यहाँ पे सुपर फ्लॉस तो नहीं है, तो क्या सुपर फ्लॉस तो नहीं है, कोई unnecessary repetition of the word नहीं लग रहा है, क्या इसमें मॉडिफायर सही जगह पे प्लेस है, तो मैं देखता हूँ अरे एज हार्ड वर्किंग, यार एज हार्ड वर्किंग के साथ में एज आता है, एज और पॉजिटिव डिग्री को एज कंप्लीट करता है, ये एरर मिल गया मेरा पार्ट ए पे। तो ये तरीका है बेटा जो भी मैंने आपको इस वीडियो में बताया, ये पांच तरीके हैं, फाइव स्टेप है जो आपको फॉलो करने हैं, और ये फाइव स्टेप को अगर आप फॉलो करते हो, थोड़ा सा प्रैक्टिस करोगे तो स्पॉटिंग द एरर के कोई भी क्वेश्चन को आप पांच सेकंड में कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो पसंद आएगा, इसमें बताए हुए ट्रिक्स पसंद आएंगे। ऐसी और वीडियोस के लिए इस चैनल के साथ जुड़े और बने रहे। JAI HIND!